परिचय सामना करने के लिए तुम्हारी प्रतिरक्षी क्रमता बढ़ाने में मदद करें ठीक है मैं तुम्हें समझाती हूँ कि प्रतिरक्षी क्रमता क्या होती है और यह संक्रमनों से कैसे लड़ती है उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे साहज प्रतिरक्षा के रोधों की पहचान करना उपाचित प्रतिरक्षा की अवधारना को समझना सक्रिय एवं निश्क्रिय प्रतिरक्षा के बीच अंतर को समझना टीका करण एवं प्रतिरक्षणी करण की अवधारणा को समझना एलरजी और स्वप प्रतिरक्षा को समझना मानव शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र की पहचान करना प्रतिरक्षा क्या है? परपोशी की रोग कारक जीवों से लड़ने की समस्त क्षमता जो उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है प्रतिरक्षा कहलाती है प्रतिरक्षा के प्रकार प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है सहज प्रतिरक्षा और उपार्चित प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा वह प्रतिरक्षा होती है जो व्यक्ति की प्राकृतिक जैविक रचना के परिणाम स्वरूप प्राकृतिक रूप से उत्पन होती है सहज प्रतिरक्षा हमारे शरीर में बाह्यकारकों के प्रवेश के सामने विभिन अवरोध खड़े करने से हासिल होती है यह रोध इस प्रकार है शारीरिक रोध कार्यकिय रोध कोशिकिय रोध साइटोकाइन रोध शारीरिक रोध यानी फिजिकल बारियर इसके अंतरगर्थ त्वचा तथा श्वसन, जठरांत्र तथा जनन मूत्र को आस्तरित करने वाली अपिथिलियम का श्लेश्मा आलेप यानि म्यूकस कोटिंग सम्मिलित हैं काई की अरोध यानि पिजियोलोजिकल बैरियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं आमाशय में अम्ल, लार, आसू कोशकिय रोध, सेलिलर बैरियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं श्वेताणू, लिम्फोसाइट्स, ब्रिहत भक्षकाणू यानि मैक्रोफेज़ साइटोकाइन रोध इसके अंतरगर्थ इंटरफिरोन सम्मिलित हैं जो की असंक्रमित कोशिकाओं को और आगे विशानू संक्रमन से पचाती हैं उपाजित प्रतिरक्षा उपाजित प्रतिरक्षा यह प्रतिरक्षा होती है जो रोग जनक के संपर्क में आने पर रोग प्रतिकारक यानि एंटी बॉडी के विकास द्वारा प्राप्त की जाती है जब हमारे शरीर का पहली बार किसी रोग जनक से सामना होता है तो एक निम्न तीवरता की प्राथमिक अनुक्रिया होती है हाला कि बाद में उसी रोग जनक से सामना होने पर बहुत ही उच्छ तीवरता की अनुक्रिया होती है यह अनुक्रियाँ विशेश प्रकार के लसिकानू की सहायता से की जाती है B. लसिकानू टील असिकाणू बील असिकाणू ये रोग जनुकों से लड़ने के लिए रक्त में प्रतिरक्षी यानी आंटी बोडीज नामक प्रोटीन का निर्माण करती है टील असिकाणू टील असिकाणों प्रतिरक्षियों यानि आंटी बोडीज के निर्माण में पील असिकाणों की सहायता करती है प्रतिरक्षी यानि आंटी बोडी प्रतिरक्षी बी कोशिकाओं की सतह पर वाई आकार के प्रोटीन होते हैं जो रोग जनक के प्रभाव का सामना करने के लिए रोग जनक उद्धीपन की अनुक्रिया में रक्त या लसिका में स्रावित होते हैं हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के प्रतिरक्षी होते हैं, जैसे IgA, IgM, IgE, IgG इत्यादी. प्रतिरक्षी की संगरचना प्रत्ययक प्रतिरक्षी अनु में 4 पेप्टाईड श्रिंखलाएं होती हैं. लगु हलकी श्रिंखलाएं, दीर्ग भारी श्रिंखलाएं. एक प्रतिरक्षी अणू H2L2 के रूप में दर्शाया जाता है प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं के प्रकार हमारे शरीर में दो प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं होती है तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया यह प्रतिरक्षा अनुक्रिया बी कोशिकाओं के द्वारा रक्त में प्रतिरक्षी के उत्पादन के द्वारा माध्धित की जाती है कोशिका माध्धित प्रतिरक्षा अनुक्रिया इस प्रकार की अनुक्रिया श्वेतानुओं प्राकृतिक भग्षक कोशिकाओं टी लसेकानुओं और साइटो काइन्स के सक्रियन द्वारा उत्पन्न की जाती है इस प्रकार की अनुक्रिया टील असे काणुमों द्वारा माध्यित की जाती है उपार्जित प्रतिरक्षा के प्रकार उपार्जित प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है सक्रिय प्रतिरक्षा और निश्क्रिय प्रतिरक्षा सक्रिय प्रतिरक्षा यह एक प्रतिजन की अनुक्रिया में प्रतिरक्षी के उत्पन होने के परिणाम स्वरूप होती है निश्क्रिय प्रतिरक्षा जब पहले से तैयार प्रतिरक्षी सीधे ही शरीर के बाहितत्वों से रक्षा के लिए दिये जाते हैं तो यह निश्क्रिय प्रतिरक्षा कहलाती है सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरन सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा को प्राक्रतिक या कृत्रिम रूप में अजित किया जा सकता है टीका करण तथा प्रतिरक्षी करण टीका क्या है? टीका करण दुर्बली कृत या निश्क्रिय रोग जनक या रोग जनकों की संग्रचना के एक भाग का मिश्रण है जो रोग जनकों के विरुद्ध प्रतिरक्षी के उत्पादन को प्रेरित करता है लेकिन गंभीर संक्रमन उत्पन करने में या असमर्थ रहता है टीका करण किसी विशिष्ट बीमारी को पुन होने से रोकने के लिए टीका लगाना टीका करण कहलाता है प्रतिरक्षी करण प्रतिरक्षी करण टीकों के प्रयोग के द्वारा प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रेरित करके समवेदन शील मरीज को संचारी रोग से सुरक्षित करने की एक प्रक्रिया है ठीका करण तथा प्रतिरक्षी करण ठीका करण और प्रतिरक्षी करण की प्रक्रिया में निम्न चरण सम्मिलित होते हैं रोगजनक या निश्क्रियत या दुर्बली कृत रोगजनक के प्रतिजनी प्रोटीनों के विर्चन को शरीर में प्रवेश कराया जाता है परिणाम स्वरूप प्रतिजनों के विरोध रोग जनी कारकों को निश प्रभावी बनाने के लिए प्रतिरक्षी उत्पन किये जाते हैं साथ ही समृति B और T कोशिकाएं बनती हैं जो परिवर्ती प्रभावन होने पर रोग जनक को पहचान देती हैं और प्रतिरक्षी के भारी उत्पादन से उन्हें हरा देती हैं। इस प्रकार प्रतिरक्षा प्रणाली की स्मृती शरीर की किसी भी प्रकार के संक्रमन से रक्षा करती है। सक्रिय तथा निश्क्रिय प्रतिरक्षा किसी प्रतिजन की उपस्थिती या किसी संक्रामक रोग के संपर्क में आने पर अनुक्रिया के रूप में प्रतिरक्षियों के विकास के परिणाम स्वरूप प्रतिरक्षी करण, उदाहरण के लिए BCG का टीका निश्क्रिय प्रतिरक्षा यदि एक व्यक्ति किनी घातक जीवानुओं से संक्रमित होता है, जिनमें शीग्र प्रतिरक्षा की आवशक्ता होती है, तो हमें सीधे ही प्रतिरक्षी या प्रति आविश देने की आवशक्ता होती है इस प्रकार का प्रतिरक्षी करण निश्क्रिय प्रतिरक्षण कहलाता है, उदाहरन टिटनिस प्रतियाविश Allergy पर्यावरण में मौझूद कुछ प्रतिजनों के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की अंतर रंजित अनुक्रिया Allergy कहलाती है इनके प्रति बनने वाली प्रतिरक्षियां IgE प्रकार की होती है Allergy ऐसे पदार्थ जो शरीर के लिए बाह होते हैं और एक Allergy क अभिक्रिया पैदा करते हैं, Allergy कहलाते है उदाहरन के लिए धूल में चिचडी, पराग, प्राणी, लगुशल्क, आदी Allergy के लक्षन छीटना, पनीली आखें, बहती नाख, सांस लेने में कठनाई Allergy Allergy के कारण जब एक व्यक्ति किसी Allergen के संपर्क में आता है, तो IgE प्रतिरक्षी बनते हैं, जो स्वयम को मास्ट कोशिकाओं से जोड लेते हैं ऐसी मास्ट कोशिकाओं, Allergen के संपर्क में आने पर, Histamin तथा Serotonin जैसे रसायन निर्मोचित करती हैं, जिससे Allergy होती है Allergy का उपचार Antihistamin, Adrenaline और Steroids जैसी दवाओं के उपयोग द्वारा, Allergy के लक्षन कम किये जा सकते हैं स्वप्रतिरक्षा यह एक भ्रमित प्रतिरक्षी अनुक्रिया है, जिसमें हमारा शरीर अपने ही उतकों के विरुध प्रतिरक्षियों का निर्मान करने लगता है, जिससे अतिसमवेदी अनुक्रियाएं होती है स्वप्रतिरक्षा रोग शरीर की अपनी कोशिकाओं और उतकों के प्रती प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है उदाहरण के लिए माटाइड आर्थराइटिस लसिकाभ अंग वे अंग जहां लसिकाणूओं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते है लसिकाभ अंग के प्रकार लसिकाभ अंग दो प्रकार के होते है प्रात्मिक लसिकाभ अंग ये वे अंग होते हैं जहां अ परिपक्व लसिकानु प्रतिजन समवेदी लसिकानुओं में विभेदिध होते हैं प्राथमिक लसिकाभ अंग इस प्रकार हैं अस्थी मज्जा थाइमस द्वितियक लसिकाभ अंग लसिकाणूँ को प्रतिजन के साथ पारस परिक्रिया के स्थल प्रदान करते हैं, जो बाद में प्रचोर संख्या में उत्पन होकर प्रभावी कोशिकाएं बन जाते हैं द्वितियक लसिकाभ अंग में निम्न सम्मिलित हैं, प्लीहा, लसी का ग्रंथियां, टॉंसिल, क्षुद्दांत्र के पेर पैच, परिशेशिका, लसिकाभ अंग, प्रात्मिक लसिकाभ अंग, ये टी लसिकाणूओं के परिवर्धन और परिपक्वन के लिए सूक्ष्म परियावरन उपलब्ध कराते हैं अस्थी मज्जा यह प्रमुक लसिकाभ अंग हैं लसिकाणूओं समेच सभी रुधिर कोशिकाएं अस्थी मज्जा में उत्पन्न होती हैं थाइमस यह एक सपाली अंग है यह रिदय के पास और उरोस्थी के नीचे स्थित है जन्म के समय थाइमस काफी बड़ा होता है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ आकार में घटता जाता है लसिकाभ अंग त्वितियक लसिकाभ अंग पलीहा यह सेन की आकरती का अंग है इसमें लसिकाणू और भक्षकाणू होते हैं यह रुधिर जनित सूक्ष्म जीवों को अवरुध करके रुधिर निस्यंद के रूप में कारे करता है लसी का ग्रंथिया यह चोटी ठोस संग्रचनाई होती है जो लसी का तंत्र पर भिन भिन स्थलों पर स्थित होती है जो सूक्ष्म जीव या दूसरे प्रतिजन लसी का और उतक तरल में आ जाते हैं वे उन्हें रोक लेती है यह प्रतिजन वहां मौजूद लसी काणूओं का सक्रियन प्रेरित करती है और प्रतिरक्षा अनुक्रिया के लिए उत्तरदाई है मौल्ट या शलेश्म संबध लसी काभ उतक यह मानव शरीर के लसी काभ उतक का लाभ पचास प्रतिशत है यह प्रमुक्पथों जैसे श्वसन, पाचन और जनन मूत्रपथ के आस्तरों के भीतर्स थे क्या आप जानते हैं? पॉली और्थराइटिस, मल्टिपल स्क्लेरोसिस, जारगन सिंड्रोम इत्यादी, स्वप्रतिरक्षा रोगों के उपचार हेतू, सूक्ष मगोलियों या गुटिकाओं के रूप में डायालिकल फ्युमारेट का उप्योग साइक्लोस्पोरिन के संयोजन में किया जा सकता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं परपोशी की रोगकारक जीवों से लड़ने की समस्त क्षमता जो उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है, प्रतिरक्षा कहलाती है प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है, सहज और उपारजित सहज प्रतिरक्षा शारीरे कार्यकिय, कोशिकिय और साइटोकाइन रोध बनाती है B और T लसिखाणू शरीर को उपारजित प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं यह सक्रिय या निश्क्रिय प्रतिरक्षा हो सकती है किसी विषिष्ट बीमारी को होने से रोकने के लिए ठीका लगाना ठीका करण कहलाता है पर्यावरण में मौझूद कुछ प्रतिजनों के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की अतिरंजित अनुक्रिया अलरजी कहलाती है शरीर की अपनी कोशिकाओं और उतकों के प्रती प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती, स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है वे अंग जहां लसिकाणूओं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते हैं वे प्रात्मिक यानि अस्थी और थाइमस या द्वितियक जैसे प्लीहा लसी का ग्रंथिया आदी हो सकती है